नमस्कार ग्राउंडिंग का अर्थ है आवश्यक्ता से अधिक उर्जा को पृत्वी को दे देना एवं आंतरिक नकारात्मक उर्जा को भी ग्राउंडिंग के माध्यम से बाहर निकाल कर पृत्वी की सकारात्मक उर्जा को प्राप्त करना हमारे भीतर उर्जा के स्तर को संतुलित रखने के लिए ग्राउंडिंग की प्रक्रिया अवश्यक है ग्रांडिंग की प्रक्रिया को शुरू करेंगे शरीर को शान्त और स्थी रवस्ता में रखते हुए सामान्य सांस पर ध्यान केंद्रित करे स्वयम के शरीर के नाबी से नीचे की अंगों पर ध्यान दीजिए अब विच्विलाइजेशन की माध्यम से ग्रांडिंग की प्रक्रिया करेंगे स्वयम को एक घने विशाल पेड की नीचे बैठे हुए विच्विलाइज करे आप जिस स्थान पर या जगह पर बैठे है यानिके एक घने विशाल पेड की चाओ में उस स्थान पर मन को ले आए वहां क्या अनपूती हो रही है उस पर ध्यान दीजिए अब हमारे मुलाधार के स्थान से व्रुक्ष में जैसी जड़े होती है वैसी ही उर्जा की जड़े व्रुक्ष की जड़ों के साथ जमीन के नीचे तीन से चार फुट तक व्याप्त हो रही है अब पूरा ध्यान स्वयम की उर्जा पर दीजिए जिसके नीचे हम बैठे हैं वहां व्रुक्ष की जड़े हमारी उर्जा को और अधिक कहराए में धर्थी के भीतर ले जाने में माध्यम बन रही है उर्जा के साथ बने रहे उर्जा के पृत्वी के भीतर की यात्रा निरंतर आगे बढ़ रही है और अब यह उर्जा पृत्वी के केंद्र में पृत्वी के गर्ब में जा पहुंची है अब जब भी हम श्वास ले रहे हैं तब हर उच्वास के साथ स्वयम के भीतर की नकारात्मत्ता अनावशक विचार मन के विकार उदासी हताशा व्याकुलता प्रतिशोद के भावना आत्मगलानी कठोरता, क्रोरता, कड़वाहट सब कुछ पृत्वी के भुगर्ब में बहचाने दीजिये पृत्वी का गर्ब लावा से भरा है और पृत्वी के गर्ब में सभी नकारात्मत्ता नस्ट हो रही है अब पृत्वी के गर्ब से सकारात्मक्षुत उर्जा को प्राक्त करते हुए उस उर्जा को पृत्वी के गर्ब से लेकर उपर की दिशा में प्रवाहित होता हुआ अनुभव करे यह उर्जा अब उस घनी व्रुक्ष की जड़ों के द्वारा हमारे मुलाधार चक्र से हमारे भीतर प्रवेश कर रही है उर्जा का अद्भुत संतुलन अनुभव करे जब मन को संतुलन का अनुभव हो जाए तब अपने पैरों के तलवों के मध्य में अपनी उंगलियों से वर्थूल का आकार बनाकर स्वयन के तलवों को सहलाए अरुर्जा की धाराओं को अगले ध्यान की प्रक्रिया प्रक्रिया अपनी प्रक्रियान के शुए तक स्थगित होने की प्रार्थना करी कर दो कि अपया है कर दो कि अपया है झाल झाल